हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप? pleural effusion यानी कि फेफड़ों में पानी भरना। आमतौर पर हम इसे फेफड़ों में पानी भरना ही कहते हैं, लेकिन फेफड़ों के चारों तरफ हमारी एक प्लूरा होता है। प्लूरा यानी कि उसकी कवरिंग होती है। तो प्लूरा के अंदर जब पानी भरता है तब इसे हम कहते हैं pleural effusion, और इसी को हम कहते हैं फेफड़ों में पानी भरना। अगर फेफड़ों के अंदर पानी भर जाता है तो ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकती है, ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो सकती है, ये सिचुएशन इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है उस पेशेंट के लिए जिसको फेफड़ों में पानी भरता है, उसके लिए उसको तुरंत इमीडिएटली हॉस्पिटल जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जबकि pleural effusion यानी कि फेफड़ों की कवरिंग के अंदर अगर पानी भरता है तो ऐसी सिचुएशन में हमें कुछ क्लिनिकल फीचर्स देखने को मिलेंगे, उससे हम पहचान सकते हैं कि हमारी फेफड़ों की कवरिंग यानी कि आम भाषा में जो कहते हैं कि फेफड़ों में पानी भर गया है, उसे कैसे पहचानेंगे। आसान तरीके से इस वीडियो में हम इसके कारण समझेंगे, इसका इलाज समझेंगे, इसके टेस्ट समझेंगे और इसे कैसे पहचानेंगे इसे भी समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं pleural effusion के कारण क्या होते हैं। तो pleural effusion के कारण क्या होता है, जैसे कई कई बार क्या होता है, पुरानी बीमारी कोई हमको है और ये बीमारी लंबे समय से चल रही है, जैसे कि निमोनिया है, ट्यूबरक्लोसिस है, या फिर फेफड़ों में ट्यूमर हो गया है, या फिर कई बार एक्सीडेंट की वजह से हो जाता है। तो ये कुछ कॉमन कारण होते हैं। कई बार ब्रोंकियोएक्टेसिस की वजह से हो जाता है। यानी कि आसान भाषाओं में समझें तो यहाँ पर सीधा सीधा मतलब ये है कि अगर हमें फेफड़ों से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन है, कोई पुराना बीमारी है जिसकी वजह से हमें फेफड़ों में पानी भर सकता है। दूसरा, एक्सीडेंट की वजह से कई बार रप्चर हो जाता है तो उसकी वजह से भी हमें इन्फेक्शन होता है और हमारे प्लूरा में पानी भरना स्टार्ट हो जाता है। अब बात करें कि इसे कैसे पहचानेंगे। वही मान लीजिए हमारे पास इतने पैसे नहीं है, हम टेस्ट नहीं कराना चाहते, तो हम इसे कैसे पहचानेंगे? जब हम सांस लेते हैं यानी कि इंस्पिरेशन करते हैं, जैसे मैंने सांस लिया तो जब मैं थोड़ी सी डीप सांस लूंगा यानी थोड़ी सी गहरी सांस लूंगा तो इसमें हमें दर्द होना स्टार्ट हो जाएगा। इसे कहते हैं प्लूरल पेन। चेस्ट पेन हमें स्टार्ट हो जाएगा। अगर इधर के फेफड़े में पानी भरा है तो इधर हो जाएगा, अगर इधर के फेफड़े में पानी भरा है तो इधर हो जाएगा, अगर दोनों में भरा है तो दोनों तरफ हमें फील होने लगेगा, चेस्ट में फील होने लगेगा सांस जब हम गहरी सांस लेंगे तब, ठीक है। दूसरा, इसके साथ में फीवर आने लगता है मरीज को, मरीज को बुखार आने लगता है और मरीज थोड़ा सा डल हो जाता है, यानी कि उसको ऐसा लगता है यानी कितनी बीमारियां हैं, ठीक है, इस तरह की समस्याएं आने लगती है। अगर टेस्ट की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहला होता है एक्सरे। तो एक्सरे के अंदर हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे फेफड़ों में पानी भर गया है? अगर किसी को फेफड़ों में पानी भर गया है तो ऐसी सिचुएशन में उसके जो कॉर्नर्स होते हैं एक्सरे के, आप देखेंगे इस तरह से जो एक्सरे बनता है तो एक कॉर्नर इधर का होता है, एक कॉर्नर इधर का होता है, जिन्हें हम सीपी एंगल बोलते हैं। तो अगर किसी को फेफड़ों में पानी भरता है तो उस मरीज के सीपी एंगल्स जो कॉर्नर्स होते हैं नीचे वाले दोनों तरफ के गायब हो जाएंगे अगर उसको ज़्यादा pleural effusion होगा तो। अगर थोड़ा बहुत होगा तो जिस साइड में पानी भरा होगा उस साइड का वो वाइट वाइट हो जाएगा, वो कॉर्नर हमें साफ से नहीं दिखेगा। तो इस तरीके से हम एक्सरे में पहचान सकते हैं। अब इसके लिए दूसरा टेस्ट होता है जैसे कि सिटी स्कैन है, इसके अलावा एमआरआई करा सकते हैं, इसके अलावा अल्ट्रासाउंड भी कई बार हम कराते हैं अपर एब्डोमेन का। अगर हमें पता लगाना हो कि हमारे फेफड़ों में कोई दिक्कत है तो कई बार हम लोग इसे अपर एब्डोमेन चेस्ट एक्सरे भी कराते हैं और अपर एब्डोमेन हमारा कई बार हम इसे अल्ट्रासाउंड भी कराते हैं। तो ये होते हैं कॉमन टेस्ट। इसके अलावा ब्लड रिपोर्ट्स हम करा सकते हैं जैसे कि सीबीसी है और अदर इन्वेस्टिगेशन जैसे ज़रूरत पड़ने पर। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है, इसका इलाज क्या है? कॉमन जो इलाज होता है, कई बार थोड़ा बहुत अगर पानी भरता है तो इसे हम दवाइयों की सहायता से सुखा देते हैं, यानी कि दवाइयों की सहायता से ये सूख जाता है। अगर किसी को ज़्यादा पानी भर गया है तो ऐसी सिचुएशन में उसमें क्या करते हैं, एक निडल लगा के उस पानी को बाहर निकाल लेते हैं। अगर किसी मरीज को कॉम्प्लिकेशंस बनते हैं तो कई बार हमें अलग-अलग तरीके अपना करके, दवाइयाँ हैं, निडल्स हैं, तो अलग-अलग प्रकार से हम इसे ठीक करने की कोशिश करते हैं।
मुझे लगता है कि ये जानकारी आप सभी के लिए pleural effusion से रिलेटेड जितनी भी जानकारी थी आप सभी के लिए ये महत्वपूर्ण होगी। ये सभी जानकारियां, कंफ्यूजन्स आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपका कोई प्रश्न है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप हमारे नए चैनल्स पर जा सकते हैं जहां पर हम वीडियो लेक्चर्स, स्पेशली मेडिकल से रिलेटेड लेक्चर्स, गले से संबंधित लेक्चर्स उस चैनल पर हम समझते हैं। उसकी लिंक हमने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहे तो वहां पर जा सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और उन वीडियोस का आनंद उठा सकते हैं। मैं फिर मिलता हूं उसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार देते रहिए। नमस्कार, thank you for watching, have a nice day.